सो गाइज आप लोगों को ऑलरेडी काफ़ी वीडियो में ये बता चुका हूँ कि instagram रील्स पर इस टाइप का वीडियो सबसे ज़्यादा वायरल होता है, सबसे ज़्यादा व्यूज़ एंड लाइक आते हैं। गाइज अगर आप Instagram पर कोई वीडियो Instagram पर तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है, उस वीडियो का आप ट्यूटोरियल देते हो, लाइक उस वायरल वीडियो के अंदर किसी फिल्टर का यूज़ किया गया है या फिर इफेक्ट का यूज़ किया गया है या फिर उस वीडियो के अंदर ऐसी एडिटिंग किया गया है जिसका आप ट्यूटोरियल दे सकते हो। गाइज जो वीडियो Instagram पर तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है, आप रिमिक्स में उसका ट्यूटोरियल देते हो तो उस वीडियो के साथ साथ आपकी वीडियो भी बहुत ही तेज़ी के साथ वायरल होती है। गाइज एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं आपको कुछ ट्यूटोरियल वीडियो दिखा भी देता हूँ एंड उनका रिजल्ट भी आपको दिखा देता हूँ। गाइज यहाँ पर मैं ये ट्यूटोरियल वीडियो ले लेता हूँ। गाइज आप ये ट्यूटोरियल वीडियो देखिए। गाइज इस ट्यूटोरियल वीडियो पर सिक्सटी थाउजेंड लाइक आया है। Then जिस पर रिमिक्स किया गया है हम वो वीडियो भी चेकआउट करते हैं जिसका ट्यूटोरियल दिया गया है, तो इसकी लाइक भी आप चेक कर लीजिए, सेवेंटी थाउजेंड, मतलब कुल मिलाकर इक्वल लाइक आ चुकी है ट्यूटोरियल वीडियो पर। पर मैं एग्जाम्पल के लिए और ले लेता हूँ। गाइज आप यही देख लीजिए, इस वीडियो पर one lakh seventy nine thousand like आया है। एंड गाइज यहाँ पर हम रिमिक्स को चेक करें जिसके साथ रिमिक्स किया गया है, जिस वीडियो का ट्यूटोरियल दिया गया है उस पर फाइव लाइक आया है, ऑलमोस्ट आधी लाइक ले चुका है। तो इस तरीके से अगर आप किसी वायरल रील का ट्यूटोरियल देते हो तो उसके साथ साथ आपकी भी रील्स वायरल होती है। अब आप ऐसी ट्यूटोरियल वीडियो कैसे बनाएं वो भी मैं आपको सिखा देता हूं प्रैक्टिकली। सिंपली गाइज आपको कुछ नहीं करना है, आपको रील्स पेज ओपन करना है। जैसे ही आप रील्स पेज ओपन करते हो तो गाइज यहाँ पर आपको ऐसे स्वाइप अप स्वाइप अप करते जाना है। जैसे ही आप स्वाइप अप करते जाते हो गाइज, तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को मैं बता देता हूँ, जितना आप नीचे स्क्रॉल करोगे, ठीक है, लाइक आप इसी वीडियो को ले लीजिए। अब ये वीडियो तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इसमें इस फिल्टर का यूज़ किया गया है। तो इस फिल्टर के बारे में आप बता सकते हो। लाइक अभी आपको इसके बारे में नहीं बताना है, मैं आपको इफेक्ट यूज़ करना भी सिखाऊंगा। गाइज यहाँ पर मैं आगे की ओर बढ़ता हूँ। अब गाइज इस वीडियो को आप ले लीजिए। गाइज इस वीडियो में कौन सा इफेक्ट यूज़ किया गया है उसके बारे में आपको ट्यूटोरियल देना है, और ये वीडियो Instagram पर तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है, ये भी आपको देख लेना है। इस वीडियो पर सिक्स लैक्स प्लस लाइक आ चुका है एंड मिलियन में व्यूज आ रहा है। तो गाइस सबसे पहले आपको फिल्टर या इफेक्ट का नेम लर्न यहाँ पर कर लेना है कलर स्विच। जैसे ही गाइज आप ये देख लेते हो इस वीडियो में ये फिल्टर या ये इफेक्ट यूज किया गया है, ये इफेक्ट है गाइज। तो गाइज आपको सिंपली कैमरे पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कैमरे पे क्लिक करते हो देन यहाँ पर आपको इफेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इफेक्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है, देन उस फिल्टर को यहाँ पर सर्च करना है और मैं नेम उसका भूल चुका हूँ, एक बार मैं अगेन देख लेता हूँ कलर स्विच, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक बार और देख लेता हूँ इस तरीके से, देन मैं यहाँ पर सर्च करके देख लेता हूँ colour switch, colour switch, switch, यहाँ पर मैंने कलर स्विच सर्च कर लिया है। तो ये वो फिल्टर है जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ठीक है, ये वो फिल्टर है। अब आपको बस इतना ही काम करना था गाइज, इस तरीके से आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करना था, आप लोगों की समझ में आ गया होगा। तो गाइज इस तरीके से आपको उस फिल्टर को सर्च करके देख लेना है क्या वो सर्च में आ रहा है या नहीं। जब वो सर्च में आ जाता है सिंपली आपको बैक कर देना है। गाइज Tutorial Video 2 टाइप का बनता है, एक आप उसमें अपना फेस दिखा सकते हो और सेकंड वीडियो आप खाली स्क्रीन रिकॉर्ड दिखा सकते हो। मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा आप स्टार्टिंग में 1 सेकंड के लिए अपना फेस दिखाए। कैसे मैं आपको बताता हूँ, देखिए ऐसे आप अपना फेस दिखाए 1 सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं। इतना करने के बाद आगे आपको क्या करना है इसके बारे में आपको पता चल गया कौन सा फिल्टर है। सिंपली आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन कर देना है। जैसे ही आप स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन कर देते हो देन आपको कैमरे पे क्लिक करके देन यहाँ पर आपको फिल्टर में जाना है। देन यहाँ पर आपको डायरेक्ट उस फिल्टर को ऐसे कलर स्विच, आपने पहले ही सर्च किया होता ऊपर ही लिखा है, ऐसे सर्च कर देना है एक सेकंड के अंदर। देन आपको यहाँ पर कोई स्टिकर वगैरह आप लगाना चाहते हो जिससे कि लिखा हुआ दिख जाए, आप इशारा करना चाहते हो एरो के थ्रू या कोई इमोजी दिखाना चाहते हो लगा सकते हो। देन यहाँ पर आपको कलर स्विच पे क्लिक करना है। इस तरीके से आपको वीडियो शूट करके दिखाना है गाइस। इतना सब करने के बाद अब आपको आगे क्या करना है वो भी स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। जब आप अपनी फेस कैम वीडियो भी ले लेते हो एंड स्क्रीन रिकॉर्ड भी कर लेते हो देन आपको काइनमास्टर ऐप ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर आपको क्रिएट नो पे क्लिक करके यहाँ पर आपको नाइन एस सिक्सटीन साइज को सिलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। गाइस सबसे पहले तो आपको वो वीडियो क्लिप ले लेना है जो गाइस आपने स्टार्टिंग में अपना फेस दिखाने के लिए लिया था। गाइस यहाँ पर मैंने वो वीडियो क्लिप ले लिया है। अब गाइस यहाँ पर मैं वो एडिट कर लेता हूँ।
गाइज यहाँ तक मुझे ये पार्ट रखना है। देन मेरे को लेयर पे क्लिक करके सीजर पे क्लिक करके देन यहाँ पर मैं trim to right of play head कर देता हूँ। जो एक्स्ट्रा लेयर थी वो कट हो चुकी है। इस तरीके से आप स्टार्टिंग की लेयर रख सकते हो। गाइज स्टार्टिंग में भी अगर आपका एक्स्ट्रा पार्ट है तो आप इस तरीके से सीजर पे क्लिक करके ट्रिम कर सकते हो। इतना सब करने के बाद अब आपको वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ले लेना है जो आपने स्क्रीन रिकॉर्ड किया है। देन यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मीडिया पे क्लिक करना है, देन इमेज पे क्लिक करके यहाँ वाइट बैकग्राउंड ले लेना है। देन यहाँ पर आपको बैक कर देना है। यहाँ पर आपको गाइज अब आपको इसको आपको स्क्रीन रिकॉर्ड के मुताबिक लेयर को इंक्रीज कर लेना है। अब गाइज यहाँ पर आपको रखना है लेयर को, देन आपको लेयर पे क्लिक करके मीडिया में जाना है और यहाँ पर आपको अब उस स्क्रीन रिकॉर्ड को ले लेना है। यहाँ पर मैं वो स्क्रीन रिकॉर्ड ले लेता हूँ। गाइज यहाँ पर इस तरीके से आपको वो स्क्रीन रिकॉर्ड ले लेना है। गाइज अब देखिए गाइज यहाँ पर अब आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने ट्यूटोरियल दिया है। अगर आपकी वीडियो में वॉइस है उसको आप इस तरीके से ऑफ कर देना एंड यहाँ से भी आप ऑफ कर देना। अब गाइज आप ही यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से यहाँ पर आपने ऐड कर दिया और ये ऐसे आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड चल रहा है। गाइज ज़्यादा कुछ नहीं करना है, पंद्रह सेकंड आपकी लगती है बस। इतना सब करने के बाद यहाँ तक आपने ट्यूटोरियल दे दिया है। देन यहाँ पर आगे आप रखना चाहते हो रख लीजिए, अदरवाइज आपको क्या करना है, आपको लेयर पे क्लिक करना है, देन सीजर पे क्लिक करना है, एक्स्ट्रा की जो लेयर है उसको ऐसे कट कर देना है। यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा लेयर कट कर देता हूँ। इतना सब करने के बाद गाइज अब आपको शेयर पे क्लिक करना है, देन यहाँ पर आपको फुल एच डी टेन एट्टी पिक्सल में इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। देन आपको इंस्टाग्राम ओपन करना है। गाइज यहाँ पर देखो एक बात याद रखना, उस फिल्टर के बारे में जिसके बारे में आप ट्यूटोरियल दे रहे हो उसको लाइक करके कहीं पर सेव जरूर कर लेना, या सेव कर सकते हो या लाइक कर सकते हो तो वो लाइक पेज में चला जाएगा, वहाँ से ले सकते हो आप। जैसे ही आप यहाँ पर आ जाते हो तो यहाँ पर आपको कलर स्विच में जाना है। अब यहाँ पर देखिए इस फिल्टर पर जितना भी रील्स पोस्ट हुआ है वो सब यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखना ये है जो सबसे अच्छी reels वीडियो है इस फिल्टर पर, जो सबसे ज़्यादा वायरल हो रहा है उसको आप ले लीजिए, यही रील्स सबसे ज़्यादा वायरल हो रहा है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके देन यहाँ पर आपको रिमिक्स दिस रील पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपलोड पे क्लिक करना है, देन जो वीडियो आपने एडिट किया है वो वीडियो यहाँ पर आपको ले लेना है। देन यहाँ पर आप देख सकते हो ये वीडियो मैंने यहाँ पर ले लिया है। देन यहाँ पर आपको ऐड कर देना है। अब गाइज आप ही यहाँ पर देख सकते हो ये थोड़ा लैग इसलिए कर रहा है, थोड़ा इसलिए चिपक चिपक के चल रहा है गाइज, मेरी मोबाइल की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो ऑन है इसलिए ये लैग कर रहा है। इतना सब करने के बाद गाइज इसमें आप म्यूज़िक ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर आप कोई म्यूज़िक भी इसमें ऐड कर सकते हो, अदरवाइज जो रिमिक्स में है वो ही चल जाएगा। यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो, अब गाइज यहाँ पर आपको कौन से हैशटैग लगाने हैं ये ऑलरेडी मैं आपको काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ, बट रिमिक्स में वो सब नहीं चलता। कौन से चलाने हैं ये सब आप स्क्रीन पर देख सकते हो, कहीं पर नोट कर लेना। अपनी हर एक रिमिक्स में ये सब हैशटैग यूज़ करना एंड आपको कैप्शन में लिखना है वायरल फिल्टर या इफेक्ट ट्यूटोरियल। वायरल अगर इफेक्ट है तो आपको इस तरीके से इफेक्ट लिख देना है ट्यूटोरियल। ये लिखने के बाद जो हैशटैग मैंने आपको सजेस्ट करे है वो सब लगा देना नीचे की ओर एंड रील्स को यहाँ पर आपको शेयर कर देना है। इस तरीके से आपको tutorial video Instagram reels पर पोस्ट करना है। I hope आज आप लोग ये सब सीख चुके हो। वीडियो को अभी के अभी लाइक ठोको, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक टेक केयर एंड बाय।